आपको हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि बीमा आखिर किन चीजु का होता है लेकि इंसुरेंस बीमा का मतलब एक ऐसी बेवस्ता से होता है जिसमें कोई बीमा कमपनी आपकी किसी बे नुकसान, बीमारी, दुरुगटना या मृध्यू के स्थिती में आपकी आर्थिक सुरक्षा देती है आम तर पर हम मानते हैं कि बीमा सिर्फ हमारी जीवन को और हमारी कार का ही होता है लेकिन ये बात पूरी तरह से सच नहीं है आजकल इंसुरेंस कंपनियां घर से लेके ट्रैवलिंग तक के लिए इंसुरेंस के सुविदा उपलब्द करवाती है जैसे होम इंसुरेंस है आम तर पर लोग घर को खरीदने में तो लाक रुपे करश कर देता है लेकिन उसका इंसुरेंस नहीं कराते है ऐसा इसलिए भी हो सकता है कि लोग को इसकी प्रयाप जनकारी नहीं होती है कुछ insurance company इसके सुख़दा देती है Home insurance आम तोर पर भुकम, आस्मानी बिचली, तूफान, बार्ड इत्यादी प्राकरतिक आपदाओं के कारण प्रापिटी और उसमें रखे समान को होने वाले नुकसान का coverage देती है बॉमन निवस्तियों की चोरी होने पर भी insurance में उसे cover किया जाता है एक्सपर्ट्स की अधी माने, तो आज की समय में Home insurance policy लेना घर के मालिकों के लिए काफी जरूरी होता है आमताप पर इस तरह की बीमा policy में दो शेरियों cover किया जाता है पहला building structure और दूसरा घर का किमती सामान यानि अगर किसी प्राकर्टिक आपदा में आपके घर के structure को कोई नुकसान होता है तो उसमें आने वाले खर्चे, construction cost की बात कर रहें खर्चे की अधिकान्स भरपा insurance company के ओर से की जाती है वहीं अगर आपने अपने घर के केमती सामान नुकसान होम अप्लाइंस, portable equipment, cell phone, laptop, TV को भी cover कर रहे हैं तो आगजनी, चोरी और सेंदमारी के बाद आपको ज़्यादा वित्या नुकसान हैं आपड़ता है, home insurance policy में प्राकर्थिक आपदाओं से हुए नुकसान, चोरी और सेंदमारी से स्वरक्षा मिलती है experts का मानना है कि कुछ विमा कंपनियां, किराये के घर में भी आपके बहुमेल सामान को cover करती है वहीं होने ने ये भी बता है कि package policy लेना ज़्यादा फाइदे बन रहता है क्योंकि इसमें building के साथ साथ घर के समान और अन एहम चीज़ों cover करने के सुद्धा दीशाती है mobile insurance तो आपको पता ही है, जब mobile खरीने जाता होंगे तो insert किया जाता है थोड़ा साजीब लगता है लेकिन mobile का भी insurance होता है किसी भी अन्य वीमा उत्पाद की तरह mobile phone वीमा जोखिम cover परदान करता है इस तरह के मामलों में insurance आपको phone खुने, चोरी और नुक्सान जैसे institute के लिए जोखिम cover परदान करता है इस तरह के बीमा को gadget खरीदने या billing के दिन से अधिक्तम पांच दिन के अवदी के बीतर खरीदा जा सकता है insurance का premium gadget के मुले पर निर्फर करता है ये cover period समाने तोर पर एक साल के लिए होता है लेकिन बादार में कुछ ऐसे बीमा करता भी है जो दो साल के लिए भी cover परदान करते है अभी इन इस चित्यों में बीमा का फाइदा क्या होता है Act of God होता है अरताल या दंगा के दौर नुक्सान या चूरी में फाइदी मिलते है चूरी और हाउस बेकिंग के मामले में फाइदा मिल जाता है आख बिचली और बिसफोर से होने वाले नुक्सान में आपको फाइदा मिलता है वैक्तिकत लापरवाहि के परिणाम सरूप होने वाले नुक्सान जैसे की होना बूल जाना बूल गयगा है चोहदाना गयबमाल जाना या फिर गीर गिर जाना चूरी की कोसिस होने वाली हानी है भारतिय के बाहर हुआ हुआ कोई प ये нुक्सान है जान भूज कर उपेक्चा के कारण नुकसान गलत इंस्टॉलिशन और गलत सेट अप के कारण होने वाले नुकसान पर साइबर हमले आतनकवादी गतिवीजियों और घ्रनित गतिवीजियों के उद्रान होए नुकसान पर जो फाइदा है वो भी आपको मिल जाता है अब एक चीज़ हम आपको और बता जाते हैं और वह यह है कि कौन-कौन सी कंपनिया बीमा देती है काफी सारी बीमा कंपनिया थर्ड पर्दताओं के माद्यम से मोबाईल गैशेट बीमा परदान करती है बजाज अलाइन्स, नेशनल इसनल्स कंपनी, ओरियंटल इसनल्स कंपनी और न्यू इंडिया असुरेंस कंपनी इस सिवह कि पेस्कास करने वाले कुछ प्रमुक नाम है मुई धर्ड पर्टी के अलावा सिस्को गैजट्स, बिसकोट्ट, गैजट कॉप्स, इनफी शिल्ड, वारेंटी बाजर्स, एप्स डेली और ऑनलाइन पर भी संपर्क किया जा सकता है फिर है ट्रेवल इंसुरेंस ट्रेवल इंसुरेंस एक विसी परकार का इंसुरेंस होता है जो कि यात्रा के दोरान उचाइदेश के बीतर हो या बार हो यात्रा के दोरान मेडिकल खर्चों, ट्रिप कैंसल होने पर, सामान खुने, फ्लाइट के दुगटना ग्रस्त होने या अन्य नुकसान के सुरत में आपको सुरद्शा पर दाल करता है ऐसे म्यात्रा के दोरान आने वाली तमाम परिशानियों से बचने के लिए ट्रेवल इंसुरेंस एक बहतर भी कल्ब है यह ना सिर्फ आपको सफर में आने वाली तमाम मुसीबतों से बचाता है बलकि रास्ते में होने वाली समस्यों में हुए नुकसान की भरपाई भी करता है अब मुद्दा यह है कि क्या आपको ट्रेवल इंसुरेंस की जरूरत है अगर आप इरुपियों देशों या अन्य किसी खास देश में शुट्टियां बिताने जा रहे हैं तो आपके लिए ट्रेवल इंसुरेंस लेना ज़रूरी है शॉट टोमेस्टिक ट्रिप में इस तरह के कवर की जरूरत नहीं होती है लगन अगर आप लंबे टूर पर जा रहे हैं तो चोरी और ट्रिप कैंसलेशन का कवर ले सकते हैं अगर आपके मौचूदा मेडिकल इंसुरेंस में विदेश में विलास का कवर है होम इंसुरेंस में ट्रैवलिंग के दौरण आपके सामान का भीमा है और आपके पास personal accidental cover है तो आपको travel insurance देनी के जरूत नहीं है लेकिन अगर आपके पास यह सभी insurance नहीं है तो फिर आप travel insurance लेची है अभी कितना cover लेना चाहिए यदि आप जानका हो रही कि माने तो यह आपकी travel cost का चार से आठ फिस्ति होना चाहिए insurance company आम तोर पर के category के तहरत fixed option देती है इसकी range 15,000 से लेकर 15,000 से लेकर 50,000 डॉलर तक होती है जो यात्रा की अब दी benefits और travel से रुड़े area पर नेपर करती है अभी आवेदन कब करना चाहिए हो भी मैं आपको बिता जता हूँ travel insurance policy की अबदी बढ़ाने के लिए आवे तक मौझूदा travel policy की coverage स्वमाप्थ होने से पहले किया जाना चाहिए मौझूदा policy की अबदी स्वमाप्थ होने से 7 से 10 दिन पहले extension करवाना बहते रहते है इतना ही नहीं policy holder इसे यात्रा के दौरान भी extend करा सकते हैं इसके लिए उसे के वर इंटरनेट connection की जुरूद होती है फायदे जो हैं वो भी बहुत अच्छे खास है यात्रा के दौरन अगर किसी की आक्स में प्रिट्टी हो जाती है तो उस इस्तिती में भी travel insurance के policy में तैय कवरिश के इसाब से आपके परीजनों को बिलिए त्रेवर इंसुरिंस के कई परकार होते हैं domestic travel insurance, अंधर राष्ट्य यात्रा वीमा, corporate travel insurance, शात्र यात्रा वीमा, वरिश नाकरी यात्रा वीमा, परिवार यात्रा वीमा सब का अपना अपना फायदा है तो धन्यवाद आपका हमारी चैनल पे स्वागत है आपको मारे शेयर के सब्सक्राइब करें और अपनी कमेंट दीशिए धन्यवाद